Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं ताबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम foreign exchange rate chapter start करेंगे जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी इजी चैप्टर है, मुश्किल नहीं है बिल्कुल भी, बहुत आसान चैप्टर है, बहुत इंटरेस्टिंग है गाइस। सो सबसे पहले इसके मीनिंग से स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले गाइस अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। फॉर न्यू मोर वीडियोस आपको बेल आइकन प्रेस करना होगा और आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। अब स्टार्ट करते हैं हम अपना chapter. Guys foreign exchange rate होता क्या है? रेट का मतलब तो सब पता है ना, दाम लगाना। फॉरेन एक्सचेंज के दाम लगाना मींस foreign exchange rate, यानी कि हम अपनी करेंसी दूसरे की करेंसी कितने रुपए में खरीदते हैं उसको हम foreign Exchange Rate कहते हैं। फॉरेन यानी कि बाहर की करेंसी के साथ जब हम अपनी करेंसी को एक्सचेंज करते हैं तो किस रेट पर करते हैं, that is called foreign exchange rate. अब आपको सबको पता है कि इस समय पर रुपया जो है वो कमजोर हो रखा है। कमजोर का मतलब क्या है कि पतला हो गया है? नहीं, इसका मतलब होता है गाइस कि भाई एक डॉलर के हमें ज्यादा रुपए देने पड़ रहे हैं, है ना, तो उसी को foreign Exchange Rate कहते हैं। जैसे सपोज करो एक डॉलर हमारा कितने रुपए के बराबर है, अराउंड 75 या 76, that is called foreign exchange rate. Foreign exchange rate is rate at which one currency is exchange with the another currency, तो उसे foreign Exchange Rate कहते हैं। आसान सा था रेट लगाना फॉरेन एक्सचेंज का। अब गाइस हमारा 75 रुपीस जाता है एक डॉलर के लिए, तो एक डॉलर की कीमत तो 75 रुपए है, लेकिन एक रुपए की कीमत कितनी है? तो अगर आप एक डॉलर को 75 से डिवाइड करोगे जो कि 0.00 समथिंग आएगा, वो हमारे एक रुपए की कीमत होगी, क्योंकि हमारे एक रुपए की कीमत काफ़ी कम है। और आपको एक बात जान के हैरानी होगी और मे बी आप सबको पता भी हो, एक समय था जब एक डॉलर एक रुपए के बराबर होता था। इमेजिन कर सकते हो, हमें 75 रुपए नहीं देने होते थे, हमें सिर्फ एक रुपया देना होता था एक डॉलर के लिए। और आज क्या नौबत आ गई है गाइस कि हमें 75 रुपए देने पड़ रहे हैं एक डॉलर के लिए। अगर हमें कोई बाहर से गुड्स मंगाने हैं, बाहर से कोई सामान मंगाना है जो कि एक डॉलर का, so we have to pay 75 rupees. और उस समय पर सिर्फ एक रुपया दिया और हो गया। अब क्या हुआ ये हमारी करेंसी के साथ, इतना मतलब दुर्व्यवहार जिसे कहते हैं, हमारी करेंसी को इतना कमजोर कर दिया गया, ये कैसे हुआ? सो गाइस देखो, एक होते हैं करेंसी डेप्रिसिएशन होना। करेंसी डेप्रिसिएशन किसे कहते हैं? जब हमारी करेंसी की वैल्यू डाउन हो जाती है। ये मार्केट में डिसाइड किया जाता है, यानी कि डिमांड एंड सप्लाई डिसाइड करती है कि हमारी करेंसी की वैल्यू डाउन हो रही है। अब डाउन होने का मतलब क्या है कि अगर पहले अगर एक डॉलर के लिए मुझे 70 रुपए देने होते थे, आज की डेट में एक डॉलर के लिए अगर मुझे 75 रुपए देने हैं, इसे हम कहेंगे कि हमारी करेंसी की वैल्यू डाउन हो गई, because now we have to pay more money. हमारी डोमेस्टिक करेंसी, डोमेस्टिक बोले तो देश की करेंसी की वैल्यू क्या हो गई, नीचे गिर गई।
हमें तो ऐसा लग रहा है पिछहत्तर रुपये तो बढ़ गए, नहीं जी, ये नीचे गिर गई। This is called currency depreciation. Currency की वैल्यू डेप्रिशिएट हो गई, कम हो गई। अब हमें ज़्यादा रुपए देने पड़ेंगे एक डॉलर के, तो इसे करेंसी डेप्रिसिएशन कहते हैं। करेंसी डेप्रिसिएशन का मतलब क्या होता है? Means decrease in the value of domestic currency in terms of the foreign currency. हमारी करेंसी की वैल्यू डिक्रीज होना in terms of the foreign currency, depreciation. अब जब भी गाइस डेप्रिसिएशन होता है तो उससे इंपोर्ट या एक्सपोर्ट पर क्या फ़र्क पड़ेगा? सोचो क्या फ़र्क पड़ेगा। अभी बाहर के लोग जो हैं हमारे गुड्स के लिए अट्रैक्ट हो जाएंगे। जनरली गवर्नमेंट भी ऐसा करती है कि हमारी करेंसी की वैल्यू को डाउन कर देती है ताकि बाहर के लोग आके इंडिया में इन्वेस्ट करें, राइट। उसे ना डेप्रिसिएशन नहीं बोलते, उसे डीवैल्यूएशन बोलते हैं। जब गवर्नमेंट करती है ना इरादों के साथ तो उसे डीवैल्यूएशन बोलते हैं। डेप्रिसिएशन होता है जब मार्केट करती है, मार्केट में डिमांड एंड सप्लाई की वजह से हो तो उसे डेप्रिसिएशन बोला जाता है। लेकिन अगर हमारी गवर्नमेंट करेगी तो उसे हम क्या बोलेंगे? डीवैल्यूएशन। क्लियर है? अब गवर्नमेंट भी आपको पता है समय समय पर डीवैल्यूएशन करती है हमारी करेंसी का। सबसे पहले तो गवर्नमेंट ने ही स्टार्ट किया था। एक समय जब हमारा एक रुपया एक डॉलर के बराबर होता था तो गवर्नमेंट ने हमारे एक रुपए की कीमत बोली कि एक डॉलर के लिए हम दस रुपए भी देने तैयार हैं। ये एग्जाम्पल ले रही हूँ। लाइक गवर्नमेंट ने सबसे पहले गाइस करेंसी की वैल्यू को डाउन किया था, बट क्यों किया था? ताकि बाहर के लोग आए और इंडिया में इन्वेस्ट करें, इंडिया में इन्वेस्ट किया जाए। क्योंकि अब अगर वो एक डॉलर लेके आएंगे तो पहले वो एक रुपए की चीज़ खरीद पाते थे, अब अगर लेके आएंगे एक डॉलर तो वो दस रुपए की चीज़ खरीद पाएंगे। तो उसकी नौबत आज हम क्या देख रहे हैं, वो बेचारे एक डॉलर लेके आते हैं और हम लोग पचहत्तर रुपए का उनको सामान दे देते हैं, समझ रहे हो? तो that is called depreciation. Depreciation और डीवैल्यूएशन दोनों ही केस में हमारी करेंसी की वैल्यू डाउन होती है, लेकिन एक जो डेप्रिसिएशन है वो मार्केट में डिमांड एंड सप्लाई डिसाइड करता है, डीवैल्यूएशन गवर्नमेंट की मर्जी से होता है। तो आपको ये डिफरेंस पता होना चाहिए। आप देखो गाइस, अगर डेप्रिसिएशन होता है यानी कि हमारी करेंसी की वैल्यू डाउन होती है तो क्या होगा? बाहर के लोग हमारी चीज़ें खरीदेंगे, भाई वो कहेंगे कि इंडिया बड़ा सस्ता है, वहां से खरीदो, तो हमारे यहाँ से एक्सपोर्ट बढ़ जाएगा। इट विल लीड्स टू क्या बढ़ेगा, यहाँ से एक्सपोर्ट बढ़ जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं गाइस एक्सपोर्ट की, कि भाई बाहर के लोग इंडिया से खरीदने लगेंगे तो इंडिया को एक्सपोर्ट करना पड़ेगा सामान की, लो लो लो। यही सोचकर गवर्नमेंट भी डीवैल्यूएशन करती है कि यहाँ से सामान बाहर हम भेज सके, तो एक्सपोर्ट इंक्रीज हो जाता है डेप्रिसिएशन के केस में। अब बात करते हैं एप्रिसिएशन की।
एप्रिसिएशन मतलब हमारी करेंसी की वैल्यू बढ़ जाना। पहले हम पिचहत्तर रुपए देते थे एक डॉलर के लिए, अब हम कितने दे रहे हैं? सत्तर रुपए दे रहे हैं एक डॉलर के लिए। तो इट इज कॉल्ड एप्रिसिएशन. हमें अब अपनी करेंसी की कम वैल्यू देनी पड़ रही है उनको, हमें ज़्यादा रुपया देने की ज़रूरत नहीं है। This is, this is called appreciation. हमारी करेंसी मजबूत हो रही है, एप्रिसिएशन है ये, ठीक है, समझ रहे हो आप इस बात को। एप्रिसिएशन मतलब हमारी करेंसी की वैल्यू बढ़ गई। बढ़ने का मतलब ये है कि हमें कम रुपया देना पड़ेगा अब एक डॉलर के लिए। और जब गाइज ऐसा होता है तो अब हम लोग जो है ना वो बाहर निकलेंगे, फॉरेन कंट्रीज को देखेंगे कि यार अब तो हमें एक डॉलर में यानी कि सिर्फ सत्तर रुपए देने की ज़रूरत है, तो चलो बाहर से चीज़ें खरीदते हैं, क्योंकि पहले हमें महंगी पड़ रही थी बाहर की चीज़ें, अब हमें सस्ती पड़ रही है क्योंकि अब हमें रुपए कम देने हैं। तो हम लोग जैसे सपोज करो बाहर से अमेरिका से हम लोगों को पता चला कि अमेरिका में से हमें कुछ सामान मंगा सकते हैं क्योंकि अब सस्ता हो गया है। क्यों? क्योंकि हमें रुपए कम देने की ज़रूरत है, रुपया मजबूत हो गया, अप्रिशिएट हो गया, तो इसकी वजह से इंपोर्ट हमारा बढ़ जाएगा क्योंकि अब हम सामान मंगाने लग जाएंगे, हमारी तो ऐसे करके मूछें वो हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि हमारे रुपया मजबूत हो जाएगा और हम बाहर से सामान मंगाएंगे जो कि हम पहले नहीं मंगा पा रहे थे। अब हमें वो लगेगा सस्ता हो गया, चलो यार सत्तर रुपये ही देने हैं, या चलो साठ रुपये का अगर हो जाए तो हम और ज़्यादा मंगाने लग जाएंगे कि डॉलर की कीमत तो कम हो गई है यार, चलो बाहर से मंगाते हैं, तो इसकी वजह से इम्पोर्ट बढ़ जाएगा। अब गाइज इसके ऊपर ना ढेरों एमसीक्यूज आते हैं, यानी कि इम्पोर्ट बढ़ेगा या एक्सपोर्ट बढ़ेगा, वो आपको कोई ना कोई केस स्टडी के रूप में देंगे, लेकिन आपको ये Concept अगर क्लियर कट माइंड में बैठ जाएगा तो आप कोई भी एमसीक्यू बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तो मैंने ये, अ, इसीलिए आपको इस तरीके से समझा रही हूँ ताकि आपको कोई भी केस स्टडी के रूप में भी अगर एमसीक्यू आता है तो आपको ये क्लियर कट पता हो यार डेप्रिसिएशन का क्या मतलब है, एप्रिसिएशन का क्या मतलब है, और किस केस में हमारा एक्सपोर्ट बढ़ेगा और किस केस में हमारा इंपोर्ट बढ़ेगा, क्या रीज़न है उसके पीछे। तो वो भी आपको पता है कि भाई बाहर की चीज़ें सस्ती हो जाएंगी तो हम यहाँ पर इंपोर्ट करने लग जाएंगे, यहाँ पर डोमेस्टिक करेंसी सस्ती होगी तो हम लोग एक्सपोर्ट करने लग जाएंगे। हम अपने पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं कि हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे या इंपोर्ट करेंगे, ठीक है, हमें बाहर वालों के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, अपने। हमारे यहाँ पे डेप्रिसिएशन से हम एक्सपोर्ट ज़्यादा करते हैं, एप्रिसिएशन से हम इंपोर्ट ज़्यादा करते हैं, तो ये फ़र्क आता है। और डीवैल्यूएशन क्या होता है, जो गवर्नमेंट हमारी करेंसी की वैल्यू को कम कर देती है in terms of a foreign exchange, उसे हम डीवैल्यूएशन कहते हैं। और ये समय समय पर होता है। क्यों होता है? ताकि बाहर के लोग इंडिया में इन्वेस्ट कर सके, उनको ललचाने के लिए ये किया जाता है। आई होप गाइस आपको ये टॉपिक समझ आया होगा। अगर समझ आया तो ऐसे नहीं जाना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना है और शेयर करना है विद योर फ्रेंड्स। एंड आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। Thank you.